फ्रेंड, आपका electricalcoolpoint चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड, आज हम क्रॉम्पटन की water pump motor की Rewinding करेंगे। तो हमारे पास देखिए ये वाली motor है क्रॉम्पटन की 1.10 किलोवाट बाय 1.50 HP की water pump motor है। तो आज हम इसकी Rewinding करेंगे। तो फ्रेंड, इसकी जो नेम प्लेट पर जो थोड़ी जानकारी दी रहती है उस जानकारी के बारे में बात कर लेते हैं। तो उसकी नेम प्लेट में यही थोड़ी जानकारी दी रहती है, जैसे कि मॉडल जो है मिनी एक्स्ट्रा मॉडल है और इसकी पावर जो है 1.10 किलोवाट और 1.50 HP की जो है ये motor है। और इसका साइज़ जो है 25 इंटू पच्चीस एम एम इसका साइज़ है। और करंट जो ये motor लेती है वो 8.60 एम्पियर जो है करंट लेती है। उसका हेड रेंज जो है 24 से 25 मीटर है और इसकी डिस्क जो है, डिस्क रेंज जो है 5200 से 1800 इंच है। और इसकी वोल्टेज जो है 220 वोल्ट प्लस 6% आगे हो सकती है और माइनस पंद्रह परसेंट पीछे हो सकती है। और फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी हर्ट्ज जो है इसकी फ्रिक्वेंसी पर ये काम करती है। इसका इंसुलेशन जो है बी है, बी ग्रेड का इंसुलेशन है। और कैपेसिटर जो है 45 माइक्रोफैराड का इसमें कैपेसिटर लगेगा। और इसकी जो एस वन ड्यूटी है यानी कि कंटिन्यू चलने वाली ये motor है। और स्पीड जो है 2700 आर पी एम जो है इस motor की स्पीड है। तो फ्रेंड, आपको ये नेम प्लेट पर दी गई बेसिक सी जानकारी हमने बता दी है। अब आइए इसमें क्या क्या डाटा पड़ेगा उस डाटा के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप, इसमें जो है जो हम Rewinding करेंगे वो कॉपर वायर की जो है इसमें Rewinding होगी। जो कॉपर वायर की वायर इसमें पड़ेगी, इसमें कैपेसिटर जो है 45 माइक्रोफैराड का लगेगा, ये मैंने आपको बता दिया है। तो इसमें रनिंग कॉइल जो पड़ेगी, रनिंग कॉइल में जो वायर नंबर जो रहेगा वो 19 एस डब्ल्यू जी का जो है नंबर रहेगा। और टर्न्स जो है उसके 36 टर्न्स रहेंगे। और कॉइल पिच जो रहेगी 1 से 6, 1 से 8, 1 से 10, 1 से 12 रहेगी। और इसका वेट जो रहेगा 900 ग्राम के लगभग जो है इसका वेट रहेगा।
रनिंग की इसी तरीके की एक कॉइल और बनेगी और दोनों कॉइलों का मिला करके वेट जो है 900 ग्राम रहेगा।
स्टार्टिंग कॉइल है, स्टार्टिंग कॉइल में जो वायर नंबर का जो साइज पड़ेगा वो 21 एस डब्ल्यू जी का वायर पड़ेगा। और टर्न्स जो रहेंगे 80 टर्न्स रहेंगे। और कॉइल पिच जो रहेगी 1 से 10 रहेगा और 1 से 12 रहेगा। और इसका वेट आप देख सकते हो, वेट जो रहेगा छः छः सौ ग्राम के लगभग इसका वेट रहेगा।
इसी तरीके की एक कॉइल और बनेगी और दोनों कॉइलों को मिलाकर जो है वेट 600 ग्राम रहेगा।
तो आइए फ्रेंड, अब हम आपको जो है आगे वीडियो दिखाते हैं। अगर फ्रेंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक करें और सब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही वीडियोस को पाने के लिए। तो फ्रेंड, आप यहाँ पर देख सकते हो हमने जो है अभी रनिंग की कॉइल को बना लिया है, जो कि आप देख रहे हो 4 कॉइलें बनी है फर्मे में लगाकर किस तरीके से कॉइलों को बनाया है। तो आप भी इस तरीके से जो है कॉइलों को बना सकते हो। और आपको पहले क्या है नाप ले लेना है स्लॉट से, एक जो है 1 से 6 का आप नाप ले लोगे। 1 से 6 स्लॉट का नाप लेते ही जो है आपके पास फर्मा जो होगा, आप इस तरीके से कॉइल बनाओगे तो अपने आप ही जो है 4 कॉइलें इस तरीके से आप बना लोगे।
तो फ्रेंड आप देख रहे हो अभी जो हमने रनिंग की कॉइलों को बना दिया। तो फ्रेंड इस तरीके से जो है स्टार्टिंग की कॉइल को बनाना है और इसी तरीके से जो है चार ये हैं तो हमें दो का सेट बनाना है। तो ये चार हमने बना लिया, चार और बनाएँगे। इसी तरीके से जो हमारा एक सेट जो है पूरा हो जाएगा। और इसी तरीके से देखिए फ्रेंड अब हम जो है स्टार्टिंग की कॉइल को बनाएँगे। स्टार्टिंग की कॉइल देखिए हमने दो बना ली हैं और इसका भी जो है दो जोड़ा बनाएँगे, एक ये है एक और बनाएँगे। तो ये देखिए हमारे फ्रेंड जो है स्टेटर है, स्टेटर में हमने जो है सभी पीवीसी स्ट्रिप को जो है लगा लिया है। अब इस तरीके से नाप के आप जो है इसकी स्ट्रिप काट लीजिए। और अगर आपको ये स्ट्रिप काटना नहीं आता है और कॉइल को नापना नहीं आता है तो मैंने और वीडियो यहाँ पे बना के डाला कि आप वहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से जो है स्ट्रिप को नापते हैं, जो है स्टेटर से और स्टेटर से जो है किस तरीके से कॉइल को नाप, नापा जाता है। तो आप पुरानी वीडियोस को हमारी देख लीजिए तो वहाँ से आप नापना सीख जाओगे। तो मैंने यहाँ पर जो है ज़्यादा नापना नहीं सिखाया क्योंकि हमने पहली वीडियो में आपको नापना सिखा रखा है कॉइल को कैसे नापना है और पीवीसी स्ट्रिप को किस तरीके से नाप कर जो काटना है। तो देखिए अब हम फ्रेंड यहाँ पर जो है एक से छः में जो है कॉइल को डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप गिन लीजिए, यहाँ पर जहाँ से आप फर्स्ट कॉइल को डालोगे तो वहाँ से पीछे की साइड को गिन लीजिए या आगे को डालोगे तो आ, तो पीछे की साइड को गिनेंगे, पीछे की साइड को कॉइल फर्स्ट कॉइल डालोगे तो आगे की ओर को जो है एक से छः आप गिन लीजिए। और उसमें इस तरीके से देखिए अपनी कॉइल को बिठाना है। तो ये जो हम कॉइल बना बना रहे हैं ये कॉइल हमारी थोड़ी मोटी है और इसमें थोड़ा जो है मेहनत ज़्यादा लगती है क्योंकि मोटी कॉइल है और जो है इसके अंदर स्टेटर के अंदर थोड़ा आसानी से नहीं घुसती है, लेकिन एक एक करके हम घुसेड़ेंगे तो वीडियो हमारी थोड़ी लॉन्ग हो जाएगी। तो हम इसको थोड़ा फास्ट करके आपको दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड हमने यहाँ पर क्या है जो एक कॉइल जो सामने की डाली है, पीछे की कॉइल को और हम डालेंगे। तो इस तरीके से देखिए एक एक करके डालिए, एकदम डालोगे तो फंस जाएगी। तो ये देखिए हमने पीछे की कॉइल भी डाल लिया है। तो हमारा ये जो है एक कॉइल अभी हमारी पड़ चुकी है और इसमें हम स्ट्रिप पीवीसी स्ट्रिप लगा देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड हमारी एक कॉइल जो है पड़ चुकी है। ये कॉइल अब थोड़ा हम जिसको ये हथौड़ा आप देख रहे हो इसमें थोड़ा आगे से कुछ लगा लीजिए। अगर आपके पास लकड़ी का हथौड़ा है, लकड़ी का मैलेट है तो आप उससे ठोकिए। तो हमने देखिए आगे से थोड़ा लग, उसमें वो लगा रखा है कपड़ा। तो इस तरीके से हम ठोक के इसको सेट कर लेंगे, नीचे को सेट कर लेना है बढ़िया करके, ज़्यादा उठे ना उठेगी तो फिर अगली कॉइल डालने में आपको प्रॉब्लम आएगी। तो इस तरीके से आप बिठा लीजिए। अब देखिए हम दूसरी कॉइल डाल रहे हैं। तो दूसरी कॉइल ये जो है एक से आठ में डालनी है। आप देखिए इसके बगल से डालिए और वहाँ से एक गिन के आप पीछे की ओर जो है आठ गिन लीजिए और आठवें नंबर पे आपको कॉइल डालना है। इस तरीके से देखिए फ्रेंड।
तो फ्रेंड आप देख रहे हो ये हमारी दूसरी कॉइल पड़ रही है। दूसरी कॉइल को देखिए इसमें थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि मोटी कॉइल है और एक एक करके डालना पड़ता है, तो एक एक करके आराम से डालिए इसमें। तो ये वाली कॉइल हमने डाल ली है। अब यहाँ पे पीवीसी जो है स्ट्रिप लगा देंगे हम। पत्ती ध्यान से लगाना है, हमारी कोई भी कॉइल जो है बाहर ना आए। तो फ्रेंड ये जो motor बना रहे हैं वो हमारे आदिल भाई बना रहे हैं और इन्होंने एक मैसेज दिया था कि आप जब भी जो है इलेक्ट्रिकल का कोई भी काम करें तो हाथ में जो है लोहे का सामान ना पहने, जैसे कि हाथ में कुछ लोग पहनते हैं लोहे की अंगूठी पहनते हैं या फिर लोहे का कड़ा वगैरह पहनते हैं, तो इसको पहन के आप इलेक्ट्रिकल का काम बिल्कुल भी ना करें। इससे कभी भी अगर आपको जो है उसमें जो है करंट लगा या फिर कोई बार वायर जो है टच हुई तो जो है आपको बहुत ख़तरनाक जो है करंट लगेगा। तो आपको इस तरीके से नहीं करना है। तो अब देखिए फ्रेंड, अब हम जो है इसकी तीसरी कॉइल को लगा रहे हैं। तो तीसरी कॉइल को देखिए हमको इस तरीके से लगाना है। ये तीसरी कॉइल जो हमारी पड़ेगी वो एक से दस नंबर पर पड़ेगी। तो इस तरीके से देखिए अभी दसवें नंबर पर हम जो है लगा रहे हैं कॉइल को। अब ये इसके बाद फिर इसको फर्स्ट वाले पे लगाएंगे। तो ये हम इसको दस मान लिए, अब जो हमने लगाई है ये अब इसको फर्स्ट मान लीजिए। तो फर्स्ट और वो टेन हो गई यानी कि दस हो गई। तो यहाँ पर हम अब हम पीवीसी की जो है पत्ती को लगा देंगे और बढ़िया करके लगाएंगे। और इस तरीके से देखिए आप हमारी वीडियो को देख रहे हो, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, जिससे कि हमें भी थोड़ा अच्छा लगेगा, व्यूज़ अच्छे आएंगे तो हमें अच्छा लगेगा कि हाँ हमारी वीडियो चल रही है, तो हम ऐसी ही वीडियोज़ लाने का प्रयास करते रहेंगे। तो इस तरीके से देखिए ठोक लीजिए, जो आपके पास हथौड़ा हथौड़ी होगी या मैलेट वगैरह जो भी होगा, लकड़ी का हो, ध्यान रखें कि लोहे से ना करें, इससे इससे कि जो है इसकी इंसुलेशन छिल जाए, इसका इंसुलेशन ना छिले, तो ध्यान से जो है ठोकना है इसको। तो अब देखिए अब हम चौथी कॉइल को लगा रहे हैं। ये चौथी कॉइल जो हमारी है एक से बारह स्लॉट में पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए इसको हम बारह मानते हैं और इसका पहला वाला जो एक मान लीजिए, तो हम ही हम बारहवें स्लॉट में लगा रहे हैं। तो बारहवें स्लॉट में हमने जो है लगा ली है और उसमें पीवीसी स्ट्रिप लगा लू के अब हम जो फर्स्ट वाले में लगा रहे हैं तो एक, एक नंबर पे लगा रहे हैं। तो अब देखिए इस तरीके से जो है लगाना है। ये जो ये देखिए इनका जो है उनको हाथ वगैरह जो यहाँ से छिल गए हैं क्योंकि इसमें किनारियाँ वगैरह बहुत लगी रहती हैं। तो motor winding का काम जो है आसान नहीं होता है, बहुत ज़्यादा जो है थोड़ा कठिन होता है, इसमें उंगली वगैरह सब हमारी छिल जाती हैं काम करने पर। तो अब जो लोग करते हैं उन लोगों को पता होगा, जो नए हैं वो लोग थोड़ा उनको नहीं पता होगा। तो इस तरीके से देखिए ठोक लीजिए कॉइलों को और इनको जो है बढ़िया करके लेवल में ले आइए। तो ये देखिए हमारे दो जो है टर्मिनल बाहर आ गए हैं इस तरीके से कॉइल के, और इन कॉइल की दो जो सिरे या टर्मिनल कुछ भी बोल सकते हो आप, तो इसको जो है हमने लपेट लिया है। और, और इस तरीके से देखिए यहाँ पर नाप लीजिए, जो देखिए हम इस तरीके से नाप ले रहे हैं इससे कि हमारी कोयलें बाहर ना निकलें, ज़्यादा कॉइल बाहर नहीं निकलनी चाहिए। बाहर निकलेगी तो जो इसका जो ढक्कन होता है वो ढक्कन नहीं लगेगा, यानी कि बैक प्लेट और फ्रंट प्लेट जो होती है वो नहीं लगेगी।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड, इसमें जो हमने एक कॉइल जो है लगा दी है, जो कि चार की कॉइल थी, और एक कॉइल और है जो कि चार चार की है। चार जो है इसमें कॉइलें लपटी हुई हैं, आप देख रहे होगे। तो एक हमने लगा दिया और एक ये है, यानी कि जो हमें रनिंग में जो हमें दो जोड़े बनाने हैं, एक हमने लगा दिया और एक ये है हमारा। तो इस तरीके से देखिए हमने जो है कोयलों को लगाया है, और आप भी इस तरीके से जो है बना के लगाइए और आपकी जो है motor बढ़िया बनेगी। तो ये वाली कॉइल जो अभी पड़ेगी एक से जो है छः में पड़ेगी, तो उसको जस्ट सामने डालनी है। देखिए तीन स्लॉटों को हमने इधर से छोड़ रखा है और तीन स्लॉटें हम इधर से छोड़ेंगे और बिल्कुल सेंटर ले लेंगे, बिल्कुल सेंटर में इसके सामने डालेंगे। तो आप देख रहे होगे, तो हमने एक कॉइल डाल ली है एक एक नंबर की। अब ये हमारी मान लीजिए छठे नंबर की है, या इसको एक मानते हो तो उसको छठा नंबर मान लीजिए। तो अब इसमें हम जो है पीवीसी को स्ट्रिप लगा दी है हमने, देखिए इस तरीके से जो है लगा के, अभी लगाई नहीं है, अभी हम लगाएंगे पीवीसी की स्ट्रिप। तो ये कोयले थोड़ा लेट में पड़ रही हैं क्योंकि एक एक करके कोयले हमको डालना है। यहाँ पर ये मोटी कोयले हैं तो एक साथ नहीं घुसती हैं, एक एक करके ही घुसेंगी। तो अब देखिए हमने जो है कॉइल पूरी बिठा ली है उसके अंदर। अब इस तरीके से देखिए पीवीसी स्ट्रिप को हम यहाँ पे लगा लेंगे। तो आप देख रहे हो किस तरीके से लगाना है। तो इसको ठोक के बिठा लीजिए बढ़िया करके, इस तरीके से बिठाना है आपको। तो हमने यहाँ पे देखिए जो है एक कॉइल को बिठा लिया है और हमारी तीन कॉइलें जो हैं बची हुई हैं। तो अब ये दूसरी कॉइल हमारी पड़ रही है जो कि एक से आठ स्लॉट में पड़ेगी। तो अब देखिए ये हमारा एक नंबर मानिए यहाँ से, तो अभी एक में डाल रहे हैं। इसके बाद हम जो है इसको आठ में डालेंगे, आठवीं स्लॉट में डालेंगे इसको। तो इस तरीके से देखिए कॉइल को लगाना है हमने, यहाँ पर लगा के पीवीसी जो है स्ट्रिप को इस तरीके से चढ़ा लिया है। अब जो दूसरी वाली इसकी लगाएंगे हम, जो कि आठवें नंबर पर पड़ी हुई है। तो इस तरीके से देखिए पीवीसी स्ट्रिप लगा के हमने इसको भी जो है अंदर बिठा लिया है बढ़िया करके। सभी कोयलों को अच्छी तरीके से बिठाएं, कोई भी कॉइल बाहर ना निकले और ना ज़्यादा बाहर हमारी कॉइल निकले। और इसको दबा लें किसी मैलेट वगैरह से ठोक के, या लोहे का कुछ है तो उसमें आगे से आप कपड़ा टाइप का कुछ लगा लीजिए, जिससे कि कॉइल का इंसुलेशन ना छिले। इस तरीके से देखिए फ्रेंड, तो यहाँ पर देखिए हमने दूसरी कॉइल को भी ठीक तरीके से जो है यहाँ पे बिठा लिया है। अब देखिए तीसरी कॉइल हम बिठा रहे हैं, तो तीसरी कॉइल हमारी इसमें जाएगी एक से दस नंबर पर बैठेगी ये कॉइल। तो अभी जो हम यहाँ पर मान लीजिए एक मान लीजिए इसको, तो एक नंबर पर अभी हम बिठा रहे हैं। इसके बाद जो है दसवें स्लॉट में कॉइल को हम बिठाएंगे। तो अभी देखिए हमने इस हाँ एक नंबर पर बिठा लिया है। अब दसवें नंबर की स्लॉट को हम बिठाएंगे इस तरीके से देखिए फ्रेंड। तो यहाँ पर भी हमने जो है बिठा लिया है।
अब इस पीवीसी स्ट्रिप लगा देंगे और इसको फिर बढ़िया करके मैलेट से जो है ठोक लेंगे। लकड़ी के मैलेट से ठोकिए तो अच्छा ठोकेगा। हमने जो है लोहे में ही कपड़े, कपड़ा लगा के जो है इसका बना रखा है। तो अब देखिए फ्रेंड, हमारी चौथी कॉइल पड़ रही है, जो कि रनिंग की लास्ट कॉइल है चौथी। तो इस तरीके से देखिए चौथी कॉइल डालिए। अब ये जो कॉइल है वो एक से बारह नंबर पर पड़ेगी। अब हमारा जो है यहाँ पर दो ही स्लॉट खाली बचे होंगे, एक इधर एक नंबर पे और एक जो है बारहवें नंबर पर स्लॉट हमारा खाली बचा है। इसके लिए बगल बगल के बचे हैं, बाकी जो है चार स्लॉट और खाली रहेंगे जो कि हमारी स्टार्टिंग की कॉइल पड़ेगी इसमें। तो इस तरीके से देखिए इसके बराबर से जो कॉइल को बिठा लीजिए। अब इसमें देखिए पीवीसी स्ट्रिप को हम लगा लेते हैं। ये बारहवां नंबर है, बारहवां नंबर की स्लॉट है, एक से बारह नंबर। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड हमने जो है स्लॉट को बिठा लिया। अब इसको बढ़िया करके हम जो है दबा लेंगे, कोई भी कॉइल हमारी बाहर ना निकले और बढ़िया करके ठोक लेंगे। इस तरीके से किसी मैलेट वगैरह से, हथौड़ी वगैरह से जो भी आपके पास है आप उससे बढ़िया करके ठोक लीजिए। फिर इसके बाद हम इसको जो है सिल लेंगे। जो आपके पास जो धागा होगा उस धागे से जो है दोनों साइड बढ़िया करके सिल लीजिए। तो आप देख सकते हो हमने कॉइलों को बढ़िया करके अच्छी तरीके से बिठा लिया है। दोनों साइड से आप देख लीजिए, दोनों साइड से मैंने आपको दिखा दिया है। तो इस तरीके से देखिए अब हम इसको सिल लेंगे। दोनों कॉइलों को हमें सिल लेना है ऊपर नीचे और जो है फ्रंट और बैक दोनों साइड से सिल लेना है और इस तरीके से बढ़िया करके दबा देनी है, कोई भी कॉइल हमारी ज़्यादा बाहर ना निकले। तो आप देखिए इस तरीके से हमने दबा के जो है यहाँ पर धागा लगा दिया है, इसको बाँध दिए हैं जिससे कि कोई भी कॉइल हमारी बाहर ना निकले। तो अब ये दूसरी साइड हम जो है धागा लगा रहे हैं, धागा लगा के दूसरी साइड सिल लें इसको। तो इस तरीके से बाँध लिया हमने दूसरी साइड भी। आप देखिए फ्रेंड किस तरीके से बांधना है, किस तरीके से गांठ लगानी है। आप स्लो करके भी देख सकते हो वीडियो को, आपके उसमें ऑप्शन दिया होगा स्लो करने का, तो आप वहाँ से स्लो करके भी देख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए अब हम जो है आठ स्ट्रिप काट लेंगे, क्योंकि अब हमारी जो है स्टार्टिंग की कॉइल पड़ेगी तो इसमें हमारी आठ आठ स्ट्रिप लगेंगी। तो आठ स्ट्रिप हम यहाँ पर जो है काट लेते हैं। तो अब देखिए हमारी ये जो है स्टार्टिंग की कॉइल पड़ रही है। तो मैंने आपको बता दिया था, हमने पहले ही जो है चारों कॉइल बना के रख ली थी, दो रनिंग की, दो स्टार्टिंग की। तो ये वाली कॉइल जो हमारी है एक से दस नंबर पर पड़ेगी। तो आप यहाँ से गिन लीजिए जो है एक से दस, अब जो हमने रनिंग कॉइल डाल दी है, ठीक उसके सेंटर ले लीजिए। इसके सेंटर से हमें ये कॉइल डालना है। तो एक से दस डालेंगे तो आप देखोगे जो हमारी आठ आठ स्लॉट है जो हमारी बीच में रहेंगी, तब ये एक से दस में पड़ेगा। इस तरीके से देखिए यहाँ पर आप देख रहे हो, तो इस तरीके से जो है हमें एक से दस स्लॉट में जो है ये कॉइल को बिठाना है। तो अभी हमने एक कॉइल को जो है बिठा लिया है। अब यहाँ पे पीवीसी स्ट्रिप लगा लेते हैं, जो कि एक से दस नंबर पर हमने इसको बिठाया है। तो ये देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हो कॉइलों को हमारी एकदम बिल्कुल ठीक तरीके से कॉइल पड़ी है, ना कॉइल हमारी ज़्यादा बाहर है ना ज़्यादा जो है छोटी है। आप इसका एक बार नाप ले लीजिए। यहाँ से जैसे आपको जो है स्टार्टिंग कॉइल डालनी है तो इस तरीके से आपको सिंगल वायर डाल के आप नाप ले लीजिए। तो उसके बाद जो फर्मे में लपेट लीजिए। अब देखिए जो हमारी दूसरी कॉइल पड़ी है, ये कॉइल जो हमारी एक से बारह में पड़ेगी, इसके बराबर से डालना है हमको। तो ये अभी एक में हमने डाल ली है, अब ये जो है बारह नंबर पे हम डालने हैं इसको। तो एक से बारह पे ये कॉइल हमने जो है बिठा दी है। इस तरीके से देखिए फ्रेंड, जो कॉइल तुम्हारी थोड़ी ज़्यादा हो जाए तो उसको मोड़ लीजिए, कोई ज़्यादा बड़ी हो जाए या कुछ हो जाए तो इस तरीके से ठोकने के बाद कॉइलों को सब बिठा लीजिए बढ़िया करके। तो फ्रेंड आप देख सकते हो हमारी स्टार्टिंग की जो है फर्स्ट कॉइल पूरी हो पूरी हो चुकी है। और इसमें जो है दो कॉइल थी, फर्स्ट कॉइल में हमारी दो कॉइल थी। अब हमारी लास्ट कॉइल बची है स्टार्टिंग की, फिर इसके बाद हमारी Rewinding जो है पूरी हो जाएगी। आप देख सकते हो यहाँ पे दो ही जो है स्लॉटें बची हुई हैं, जो कि हमारी स्टार्टिंग की बची है। स्टार्टिंग में जो है हमारी दो कॉइलें बची हैं, तो उसके लिए चार स्लॉटें यहाँ पे बची हुई हैं। तो अब देखिए हमारे पास ये जो कॉइल दो कॉइल हैं, इनको हम लगा लेते हैं। ये कॉइल जो हमारी है एक से दस पड़ेगी, जस्ट उसके सामने लगाना है। जो हमने अभी लगाई थी कॉइल स्टार्टिंग की, तो उसके जस्ट सामने लगाएंगे एक से दस नंबर पर। जब आप कॉइल को जब यहाँ स्लॉटों में बिठाओगे तो आपको अंदाज़ा आता जाएगा आता जाएगा अगर आप नए हो तब भी। और इस तरीके से जो है हम आपको पूरी Rewinding सिखा रहे हैं यहाँ पर। हर कोई यहाँ पर जो है सीख सकता है, समझ सकता है। कोई नया भी है तो नए के लिए भी हमने उस हिसाब से वीडियो को बनाया है। अगर नया है तो उसको जो है पूरी वीडियो समझ आएगी, अगर पुराना है तब भी उसको समझ आएगी। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड, जो है एक से दस स्लॉट में हमने बिठा लिए कॉइल को, पीवीसी स्ट्रिप लगा दिए। अब इस कॉइल को जो है दबा लेंगे हम। दबाने के बाद फिर हम लास्ट कॉइल डालेंगे इसकी। और देखिए अब हमारे पास दो ही स्लॉटें बची हुई हैं इसमें। तो मैलेट से इस तरीके से जो है ठोक के दबा लेंगे कॉइलों को हम। हमारी कोई भी कॉइल बाहर नहीं निकलनी चाहिए ज़्यादा। और ध्यान रखना है कि जब ठोकते समय इसका इंसुलेशन ना छिले और ना ही हमारी कोई वायर टूटे या कटे। अब देखिए लास्ट कॉइल ये पड़ ली है। ये कॉइल जो हमारी है एक से बारह नंबर पर कॉइल जाएगी, एक से बारह नंबर स्लॉट पे जाएगी। और यहाँ पर जो है हम बारहवां नंबर मान रहे हैं और इसके बाद का जो है फर्स्ट मान लीजिए। आप जैसा आपको ठीक लगे आप वैसा मान के चलिए। आपको यहाँ से फर्स्ट मानना है तो फर्स्ट मान लीजिए, बारहवां नंबर मानना है तो बारहवां नंबर मान लीजिए। तो ये हमने जो है बारहवें नंबर पे जो है कॉइल को लगा लिया है। अब हमारा फर्स्ट जो है फर्स्ट वाले में स्लॉट में डालेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने लगा ली है, पीवीसी स्ट्रिप लगा देते हैं। तो फ्रेंड अब हमारी जो है सभी कॉइलें पड़ चुकी हैं, स्टार्टिंग की जो है सभी कॉइलें हमारी पड़ चुकी हैं। इनको बढ़िया करके जो है हम ठोक लेंगे और फिर इसको सील लेंगे और सभी टर्मिनल जो है हमारे उनको इस तरीके से लपेट लेंगे, जिससे कि कोई भी टर्मिनल जो हमारा टूटे ना, कॉइल का कोई भी सिरा जो है टूटे ना। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से हमने सभी कॉइलों को बिठा के और सभी कॉइल जो है कॉइलों के सिरे यहाँ पर आप देख रहे हो इस तरीके से। तो फ्रेंड मैं आपको जो है इसके कनेक्शन डायग्राम बता दूंगा, उस कनेक्शन डायग्राम से आप समझ लेना किस तरीके से इसके जो है कनेक्शन होंगे। तो यहाँ पर मैं पूरी जो है बना के नहीं दिखा रहा हूँ, कॉइलों को किस तरीके से डालना था वो मैंने बता दिया है। अब हम तो फ्रेंड इस motor के कनेक्शन कैसे करने हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो लाल वाली कॉइल जो है हमारी रनिंग की है, ये दोनों हमारी रनिंग की कॉइल है और ये वाली ब्लैक वाली जो आप देख रहे हो ये दोनों कॉइल जो हमारी है स्टार्टिंग की है। तो इसके कनेक्शन हमको कैसे करने हैं, तो देखिए फ्रेंड ये हमारे दो टर्मिनल इस तरीके से बाहर निकलेंगे रनिंग के और दो इसके निकलेंगे इस तरीके से। तो आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने जो कनेक्शन दे रखा है इसका फर्स्ट वाला सिरा जो है इसके एंड से मिलाएंगे और इसका फर्स्ट वाला जो है बाहर निकाल लेंगे इस तरीके से हम, ठीक है। और इसका फर्स्ट वाला ये भी हम बाहर इस तरीके से निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे जो है पूरा कनेक्शन कर रखा है, जो है जो motor का जो है आप देख रहे होगे ये डायरेक्शन इसकी जो है क्लॉकवाइज है, यानी कि जिस साइड को motor घूमती है उस साइड को मैंने उसके पूरे कनेक्शन कर रखे हैं, अपना कैपेसिटर वगैरह सब कुछ लगा के। तो इसी तरीके से मैंने पूरा कनेक्शन बना रखा है। तो आप देखिए अब स्टार्टिंग का कनेक्शन कैसे करना है आपको। तो स्टार्टिंग का देखिए ये एक फर्स्ट सिरा बाहर निकालना है हमको, ये फर्स्ट सिरा जो आप देख रहे हो ये फर्स्ट सिरा बाहर निकलेगा और फिर इसका जो एंड सिरा है वो इसके जो है फर्स्ट सिरे से हम मिलाएंगे। ये वाला फर्स्ट सिरा है तो फर्स्ट सिरे से मिलाएंगे और इसका जो है हम बाहर निकाल लेंगे। इसका जो एंड सिरा है हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरीके से जो है हमारे चार टर्मिनल बाहर आ जाएंगे। अब हमको क्या है, इसको क्लॉकवाइज दिशा में घुमाना है। तो क्लॉकवाइज दिशा में घुमाने के लिए आप क्या करना है, आपको क्या ली तीन वायर बाहर निकालनी है या आपको चार निकालनी है, जैसे दो कैपेसिटर कैपेसिटर के लिए निकालनी है और दो अपने क्या है फेस के लिए निकालनी है। तो आप इस तरीके से चार भी निकाल सकते हो और चाहो तो क्या नाम है जो कैपेसिटर लगा के तीन भी निकाल सकते हो आप, लेकिन चार निकाल लीजिए। और इस तरीके से देखिए हमारे दो कनेक्शन ये वाले बाहर जाएंगे, यहाँ पर हमारा कैपेसिटर लग जाएगा। ये जिस कैपेसिटर हमने लगाया है यहाँ पे हमारा कैपेसिटर इस तरीके से लग जाएगा। और इसकी जो आप देख लें जो रनिंग की यहाँ पर जो देख रहे हो आप स्टार्टिंग की, और स्टार्टिंग की एक बाहर निकालना है और एक रनिंग का बाहर निकालना है। और इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर कैपेसिटर लगा देना है, जैसे मैंने यहाँ पे लगाया है। और यहाँ पर आप देख रहे हो ये यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है, एक रनिंग का और एक जो है स्टार्टिंग का सिरा हम बाहर निकाल लेंगे, ये हमारा कॉमन सिरा हो जाएगा। ये जो हमारी तीसरी बार निकल रही है ये हमारा कॉमन का सिरा हो जाएगा। और इसमें जो है हम टेप लगा देंगे, ठीक है, इसमें हम टेप लगा देंगे, इसको नहीं कुछ करेंगे तो ये हमारा टेप लग जाएगा। और इस तरीके से जो हमारी तीन वायरें निकल जाएंगी, ठीक है फ्रेंड। और आपको इस तीन वायरें निकलेंगी। अब आपको कनेक्शन कहाँ देना है, जैसे आपको एक कनेक्शन तो यहाँ देना है, यहाँ पे हमको कनेक्शन नहीं देना है। जो यहाँ पर कनेक्शन होगा तो उल्टा घूमेगा, हमें स्टार्टिंग से लेना है। तो दो कनेक्शन हमारे बाहर आएंगे और यहाँ से हमें सप्लाई देनी है और हमारी जो motor जो घूमने लगेगी, डायरेक्शन जो क्लॉकवाइज दिशा में घूमेगी। और इस तरीके से हमारा जो है diagram पूरा हो गया है। तो I hope friend आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही वीडियोस को।